मैं एक और भी अच्छी बात मैं सुझाव के तौर पर देश के सामने रख रहा हूं, सब वर्गों का सम्मान करते हुए, क्या ये बेहतर नहीं हो, अब 75 साल हो गए कि SC ST का जो आरक्षण है वो और जो पिछड़ों का आरक्षण है, जाति आधारित जनगणना हो जाए तो उस जो लम आरक्षण है मान लीजिए इक्कीस फीसदी, तो इक्कीस फीसदी को जो उस SC वर्ग में जो जातियां आती हैं उनकी संख्या के हिसाब से कोटे वाइज बांट दो, झंझट ही खत्म। यही काम OBC में होना चाहिए। अभी हो क्या रहा है मीसम जैदी जी, चौराहे पर एक डब्बा लड्डू का लाके रखा जाता है आरक्षण का। क्या जो लोग उस गोल सर्किल में आगे हैं वही पूरा लड्डू खा जाते हैं हर बार। क्या पीछे वाला अगर मान लो धक्का मुक्की करके पहुंच भी जाता तो चूरा मिलना मुश्किल। मुश्किल ये है। मैं लड्डू की बात करके बात समझ समझ कर दूंगा, गौतम राणे समझदार है, वो जानते हैं कि मैं क्या कहना चाहता हूं। हैं क्या सच नहीं है? उसी गोल चक्कर पर बार बार लड्डू रखा जाना है हर चीज में आरक्षण का, और जो ताकतवर लोग हैं वो चारों तरफ से घेरे बैठे, बोले चलो भाई लड्डू आ गए। क्या पीछे वाला टकटकी लगाए देख रहा है। बाबा साहब ने इसलिए तो नहीं किया था ये, बीपी मंडल साहब इसलिए तो नहीं किए थे ये रास्ता। इसलिए मैं कहता हूं अगर आप हिला नहीं सकते या बात जो बात गौतम राणे कह रहे, आप स्वेच्छा से ऐसा नहीं कर सकते कि अपने अपने ज्यादा कष्ट में जो भाई हैं उनके लिए छोड़े, तो फिर कानूनन ऐसे हिलाना चाहिए। मेरी बात बड़ी है लेकिन महत्वपूर्ण है। फिर हिलाइए, अचार में फफूंदी नहीं लगनी चाहिए। लोक जीवन का व्यवहार कहता है गौतम राणे जी, अचार में फफूंदी लग जाती है अगर हिलाओगे नहीं, क्या मजा खराब हो जाएगा मित्र, सब अचार सड़ जाएगा। हिला दो, क्या दिक्कत क्या है? मैं कहां कह रहा इसमें कोई दूसरा अचार डालो ना, ऊपर से बंद रखो, जो अंदर है वही अंदर रहेंगे, कोई बाहरी प्रवेश नहीं पाए। लेकिन हिला तो लो भाई, इसमें भी समस्या है आपको। ये हिलाना कौन सा ज्योतिबा फुले के सिद्धांत का उल्लंघन है? बाबा साहब के सिद्धांत का उल्लंघन है क्या? क्या कांशीराम जी के किसी विचार का उल्लंघन है? नहीं ना।
क्या काका कालेलकर के विचार का उल्लंघन है नहीं ना? तो हिला दो ना फिर, क्या समस्या है? पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जो राजनीतिक, उत्तर प्रदेश का, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, हाँ सॉरी, जो राजनीतिक परिदृश्य है उसमें एक जाति डोमिनेट करती है। क्या करती है ना? उसके पास सामाजिक ताकत भी है, राजनीतिक ताकत भी है। जहां अड़ जाए, जहां खड़ी हो जाए तो प्रशासनिक ताकत झुक जाती है, है ना? बाकी जातियां भी इसी देश की हैं, उनके साथ भी कुछ होना चाहिए, आगे आने का अवसर मिलना चाहिए। और मैं गौतम भाई की इस बात से चाहते हुए भी इत्तेफाक नहीं कर सकता कि ये स्वेच्छा से लोग हटना। मंदिर में दर्शन करने जो आगे घुस जाता है वो स्वेच्छा से हटता नहीं, घंटा भर वहीं खड़े होकर सारे मंत्र पढ़ना चाहता है, पीछे आदमी खड़ा है, फेंट हो रहा है, दर्शन नहीं कर पा रहा। ये कौन छोड़ देगा? नहीं, मैंने तो नाम लेके पूछा ना। ये लोग आज भी लाभ ले रहे हैं ना, और लेना अनंत काल तक जारी रखेंगे जब तक कानून नहीं आएगा। तो जब पीछे आदमी खड़ा है वो आगे कैसे आए? मेरी पीड़ा ये है, और ये वही पीड़ा है जो संविधान सभा में लोगों के मन में आई थी कि भारत को तब तक आजादी का कोई मतलब नहीं जब तक इसका जो वंचित समाज है उसको संरक्षण ना मिले। अब 75 साल बाद इस बात की समीक्षा क्यों नहीं हो जाए कि जो वंचित समाज में जो अतिवंचित हैं उनको आगे कैसे लाएं? किसी को हटाइए नहीं, लेकिन जो अतिवंचित हैं वो आगे कैसे आए? इसीलिए मैंने कहा कि बंद रहेगा, अचार बाहर नहीं जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं, लेकिन हर सुबह कस के हिला दिया जाए। और जातिगत जनगणना पर एक बार देश में बहस होनी चाहिए। अगर आरक्षण है देश में तो फिर जातियों की संख्या भी पता होनी चाहिए। ये न्यायपूर्ण बात है, जिसकी जितनी हिस्से जनसंख्या है उसकी उतनी भागीदारी हो, ये न्यायपूर्ण बात है। मैं हमेशा इसके पक्ष में रहता हूं। लोकतंत्र तो संख्या का मामला है, वो किसी धर्म के, जाति के, वर्ग के, संप्रदाय के लोग हों, उससे क्या फर्क पड़ता है। अंततः और प्रथमतः सब भारत के लोग हैं, we the people of India. जिन्होंने रोशनी नहीं देखी उनके इलाकों में मशाल जलनी चाहिए। वो कैसे जले वो बुद्धिमान लोग तय कर लें, लेकिन मैं चाहता हूं जिन्होंने रोशनी नहीं देखी सदियों से, उनके इलाकों में मशाल जलनी चाहिए। अबूझमाड़ के जंगल में चले जाइए, 75 साल हो गए गौतम भाई, हैं? आज भी जाके देखिए, एसटी का आरक्षण तो लागू है 75 साल से, क्या आज भी ये गाड़ी की हेडलाइट देखकर भाग जाते हैं वो लोग। क्या तो इसी देश के रहने वाले हैं? कैसे कैसे लाभ हो रहा है ये तो देखना होगा, नहीं ये देखना होगा। इसलिए जो सबसे कमजोर है उसके साथ व्यवस्था खड़ी हो, उसके साथ भारत खड़ा हो, हम सबका मन खड़ा हो, ये सबसे बड़ी बात है। सरकारें आएंगी जाएंगी, राजनीति चलती रहेगी, लेकिन ये जरूर ध्यान रखिए, तब तक देश में शांति नहीं रह सकती, देश में सहिष्णुता भी नहीं आ सकती जब तक सबको विकास के हाईवे पर नहीं आप लाएंगे। कुछ लोग विकास के हाईवे पर गाड़ी दौड़ाएं, बाकी लोग नीचे से टुकुर टुकुर देखें, ये नहीं चलेगा।